लोकसभा चुनाव में भले ही अभी वक्त है, लेकिन Madhya pradesh की राजधानी भोपाल में congress कार्यकर्ताओं ने लगभग ये तय कर लिया है कि उनका प्रधानमंत्री कौन होने जा रहा है यदि congress की सरकार बनती है तो। प्रदेश congress कार्यालय के बाहर एक पोस्टर लगा है जो कम से कम यही बताता है, क्योंकि congress के जो प्रवक्ता है, Madhya pradesh congress कमेटी के प्रवक्ता शहरयार खान, उन्होंने जो पोस्टर लगाया है राहुल गांधी के सभा से पहले भोपाल में, उस पर राहुल गांधी को भावी प्रधानमंत्री बताया गया है। और आपको बता दें कि आठ तारीख को जब राहुल गांधी भोपाल में सभा को संबोधित करने आएंगे, उससे पहले कार्यकर्ताओं में जो जोश है उसको लेकर के अलग अलग जगहों पे पोस्टर लग रहे हैं और उसी की तरह एक पोस्टर ये भी है। लेकिन इसमें खास बात यह है कि राहुल गांधी को भावी प्रधानमंत्री तो बताया ही गया है, वहीं साथ ही में उनकी बहन और congress की महासचिव priyanka gandhi wadra का पोस्टर भी लगा है। पहली बार ऐसा हुआ है कि प्रदेश congress कार्यालय के बाहर के पोस्टर में priyanka gandhi ने भी जगह बनाई हो। शहरयार खान इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने पोस्टर लगाया है। भावी प्रधानमंत्री ये तो बाद में तय होगा जब सरकार बनेगी, अगर फिर बैठक होगी बैठक होगी उसमें नेता चुना जाएगा। आप कैसे तय कर सकते हैं?
देखिए, देश के करोड़ों congress कार्यकर्ता और देश की जनता और Madhya pradesh के कार्यकर्ताओं की इच्छा के अनुरूप राहुल जी निश्चित ही इस देश के भावी प्रधानमंत्री हैं और देश की जनता राहुल जी की तरफ बड़ी उम्मीद के साथ देख रही है। दो हज़ार चौदह में देश की जनता ने भरपूर समर्थन मोदी जी को दिया, लेकिन उनको देश की जनता को मिले तो सिर्फ जुमले मिले। कहाँ है काला धन, कहाँ है दस करोड़ रोजगार, कहाँ है किसानों के डबल मूल, सिर्फ कुछ चंद घरानों की सरकार चलाई है। तो राहुल जी की जो विश्व,
चलिए, तो priyanka gandhi को आप क्या बन, सोच के चल रहे हैं, वो चुनाव लड़े या ना लड़े,
देखिए, प्रियंका जी को राष्ट्रीय महासचिव बनाया है और पश्चिमी उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनाया है। प्रियंका जी तय करेंगी कि उनको कहाँ से चुनाव लड़ना है।
लड़ना चाहिए या नहीं?
बिल्कुल निश्चित ही लड़ेंगी भी और लड़ना भी चाहिए। और कार्यकर्ताओं की इच्छा के अनुरूप ही ये पार्टी ने फैसला लिया है कि प्रियंका जी को सक्रिय राजनीति में लाई है। काफ़ी लंबे समय से ये मांग भी थी और निश्चित ही congress पार्टी कार्यकर्ताओं की इच्छा के अनुरूप फैसले करती है और निश्चित ही दो हज़ार उन्नीस में राहुल गांधी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे, ऐसी उम्मीद है।
चलिए, तो ये तो फिलहाल तय उस वक्त होगा जब लोकसभा चुनाव होंगे, उसके बाद जब उसके नतीजे आएंगे, नतीजों के बाद ये तय हो जाएगा कि सरकार किसकी बन रही है। लेकिन इतना आसान नहीं होगा। लेकिन congress कार्यकर्ताओं की पुरानी इच्छा रही है, वो शुरू से ही भावी प्रधानमंत्री के तौर पर राहुल गांधी को देखते आए हैं और भोपाल में जब राहुल गांधी सभा को संबोधित करने पहुंच रहे हैं तो उससे ठीक पहले इस तरीके के पोस्टर अब आम हो गए हैं। कैमरामैन राहुल सेचकर के साथ अवीश पाल सिंह, भोपाल।